आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बैनर्जी। कोविड मरीजों की संख्या फिर से बढ़ रही है, इसलिए सभी श्रोताओं से अपील है कि किसी भी तरह की कोताही न बरतें, सभी सुरक्षा उपायों का पालन करें और 45 वर्ष से ऊपर के सभी लोग बेहिचक टीका लगवाएं। सुरक्षित रहें और इन आसान उपायों का पालन करें। मास्क पहनें, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी बनाए रखें, हाथ और मुंह साफ रखें। और अब मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI कल परीक्षा पे चर्चा कार्यक्रम के दौरान करेंगे छात्रों, शिक्षकों और अभिभावकों से बातचीत। मुख्यमंत्री 24 घंटे के स्वास्थ्य आग्रह पर बैठे, जनता से की मास्क लगाने की अपील। 45 वर्ष और उससे अधिक आयु के सभी केंद्रीय कर्मचारियों को लगवाना होगा टीका। और आईपीएल का चौदहवां संस्करण 9 अप्रैल से कोरोना के कारण बिना दर्शकों के खेले जाएंगे मैच। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI कल शाम सात बजे परीक्षा पे चर्चा के दौरान विद्यार्थियों, शिक्षकों और अभिभावकों के साथ संवाद करेंगे। ये इस कार्यक्रम का पहला संस्करण होगा जो कोविड महामारी की पाबंदियों के कारण वर्चुअल माध्यम से आयोजित होगा। परीक्षा पे चर्चा के दौरान प्रधानमंत्री अपने विचार रखेंगे और बिना तनाव लिए परीक्षाओं की तैयारी के लिए सुझाव देंगे। आकाशवाणी से इस कार्यक्रम के सीधे प्रसारण के कारण कल शाम प्रसारित होने वाले प्रादेशिक समाचार अपने निर्धारित समय सात बजे के स्थान पर छह बजकर पचास मिनट से प्रसारित होंगे। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान बढ़ते कोरोना संक्रमण के प्रति आम लोगों को जागरूक करने के लिए राजधानी भोपाल के मिंटो हॉल में गांधी प्रतिमा के पास 24 घंटे के लिए स्वास्थ्य आग्रह के लिए बैठे हैं। इस दौरान उन्होंने यहीं से कैबिनेट बैठक भी की। मीडिया से बातचीत में मुख्यमंत्री ने कहा कि कोरोना संक्रमण रोकने के लिए समाज को जागरूक होना होगा। श्री चौहान ने कहा कि हम आत्म अनुशासन से मास्क लगाकर, सुरक्षित दूरी बनाकर, बार बार हाथ धोकर और वैक्सीनेशन से संक्रमण रोक सकते हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि मेरे लिए मास्क का मतलब है एम से मेरा, ए से आपका, एस से सुरक्षा और क से कवच, मतलब मेरा आपका सुरक्षा कवच।
स्वास्थ्य आग्रह इसलिए कि लोग मास्क लगाएं, स्वास्थ्य आग्रह इसलिए कि सुरक्षित दूरी बनाएं, स्वास्थ्य आग्रह इसलिए कि बार बार हाथ साफ करें, स्वास्थ्य आग्रह इसलिए कि अनावश्यक भीड़ वाले कार्यक्रमों में न जाएं, स्वास्थ्य आग्रह इसलिए कि वैक्सीनेशन तेजी से करवाएं।
मुख्यमंत्री ने कहा कि मैं कोरोना वॉलंटियर अभियान भी शुरू किया है। लोग वन एट वन एक आठ एक पर कॉल करके या MP dot my G O V dot in पर लॉग इन कर अपने आप को कोरोना वॉलंटियर के रूप में रजिस्टर करा सकते हैं। ये वॉलंटियर सरकारी व्यवस्था के अतिरिक्त वैक्सीनेशन स्वयंसेवक और चिकित्सा सुविधा स्वयंसेवक के रूप में काम करेंगे।
उधर प्रदेश कांग्रेस ने सरकार पर कोरोना से हो रही मौतों के आंकड़े छिपाने का आरोप लगाया है। वहीं पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने मुख्यमंत्री को पत्र लिखकर कोरोना संक्रमण रोकने के लिए सुझाव दिए हैं। उन्होंने पत्र में लिखा है कि इस समय गहन और तीव्र वैक्सीनेशन अभियान के साथ कोविड अनुकूल व्यवहार को बाध्यकारी बनाने की संयुक्त नीति से कार्य करने की जरूरत है। देश में अब तक आठ करोड़ इकतीस लाख से अधिक कोविड टीके लगाए जा चुके हैं। इस बीच देश में कोविड के नए मामलों में वृद्धि होने से सक्रिय मामलों की संख्या बढ़ गई है। इस समय देश में कोविड के सात लाख अट्ठासी हजार से अधिक सक्रिय मामले हैं। कोविड के नए मामले बढ़ने के कारण देश में स्वस्थ होने की दर घटकर बानवे दशमलव चार आठ प्रतिशत रह गई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन आज कोरोना संक्रमण के अधिक मामलों वाले मध्यप्रदेश सहित ग्यारह राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के स्वास्थ्य मंत्रियों के साथ बैठक करेंगे। वहीं केंद्र सरकार द्वारा आज से विशेष अभियान शुरू किया जा रहा है। इसमें शत प्रतिशत मास्क पहनने, व्यक्तिगत स्वच्छता, सार्वजनिक स्थानों और कार्यस्थलों की साफ सफाई और स्वास्थ्य सुविधाओं पर जोर दिया जा रहा है। ये विशेष अभियान चौदह अप्रैल तक चलेगा। उधर प्रदेश में कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए सख्त कदम उठाए जा रहे हैं। खंडवा के ओमकारेश्वर में ग्यारह और बारह अप्रैल को मंदिर बंद रहेगा। सोमवती अमावस्या के आयोजनों पर भी प्रशासन ने प्रतिबंध लगा दिया है। शहडोल सांसद हिमाद्री सिंह भी कोरोना संक्रमित हो गई हैं। राजगढ़ में बढ़ते कोरोना संक्रमण के बीच कलेक्टर ने धारा एक लगा दी है। पन्ना जिले में सरकारी कर्मचारियों को कोविड गाइडलाइन का सख्ती से पालन करने के निर्देश दिए गए हैं। शिवपुरी शहर में आज बिना मास्क घूमने वालों के चालान किए गए। इसके अलावा दुकानदारों पर भी कार्रवाई की गई। रायसेन जिले में मैं भी कोरोना वॉलंटियर अभियान की शुरुआत होगी। अशोकनगर में छब्बीस कोरोना संक्रमित मरीज मिले।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएं, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुंह साफ रखें।
ब्रेक के बाद बुलेटिन में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। केंद्र सरकार ने आज एक आदेश जारी कर 45 वर्ष और उससे अधिक आयु के सभी कर्मचारियों को कोविड टीका लगवाने को कहा है ताकि कोरोना संक्रमण को फैलने से रोका जा सके। कार्मिक और प्रशिक्षण विभाग के इस आदेश में केंद्र सरकार के कर्मचारियों को सलाह दी गई है कि वे टीका लगवाने के बाद भी कोविड नियमों का पालन करें, मास्क पहनें, बार बार हाथ धोएं और सुरक्षित दूरी बनाए रखें। इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने केंद्र सरकार से कहा है कि अट्ठारह वर्ष से अधिक आयु के सभी लोगों को कोविड का टीका लगाया जाना चाहिए। आज प्रधानमंत्री को लिखे गए पत्र में एसोसिएशन ने यह भी आग्रह किया कि सार्वजनिक स्थानों और बड़े समारोहों में प्रवेश के लिए टीकाकरण प्रमाण पत्र अनिवार्य कर देना चाहिए। एसोसिएशन ने यह भी कहा है कि सरकार को निजी क्लिनिकों को भी टीकाकरण अभियान में शामिल करना चाहिए। न्यायमूर्ति एन वी रमन्ना देश के अगले प्रधान न्यायाधीश होंगे। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने उनकी नियुक्ति को स्वीकृति प्रदान की। न्यायमूर्ति रमन्ना अगले वर्ष 26 अगस्त तक प्रधान न्यायाधीश के पद पर बने रहेंगे।
भाजपा के इकतालीसवें स्थापना दिवस पर आज वरिष्ठ नेताओं ने कहा कि कोरोना संकट के कठिन दौर में भाजपा कार्यकर्ताओं ने यह साबित कर दिया है कि उनके लिए सत्ता नहीं, बल्कि जनता की सेवा ज्यादा महत्वपूर्ण है। उन्होंने बता दिया कि भारतीय जनता पार्टी सत्ता के लिए नहीं, बल्कि सेवा के लिए राजनीति करती है। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI और राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए कार्यकर्ताओं को संबोधित किया। प्रदेश कार्यालय में भाजपा के आयोजित समारोह के जरिए मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान इस कार्यक्रम से जुड़े। जबलपुर होशंगाबाद में कोविड नियमों का पालन करते हुए भाजपा स्थापना दिवस मनाया गया। देश में पहली बार प्रदेश में खरीदी केन्द्रों पर मनरेगा के तहत अनाज की सुरक्षा और भंडारण के लिए पक्के चबूतरों का निर्माण किया जा रहा है। इसके लिए जिलों को पैंसठ करोड़ पचास लाख रुपए की राशि मनरेगा से जारी की गई है। बात क्रिकेट की। इंडियन प्रीमियर लीग आईपीएल 2021 का चौदहवां संस्करण 9 अप्रैल से शुरू होगा। कोविड के मामलों की बढ़ती संख्या को देखते हुए मैच दर्शकों के बिना खेले जाएंगे। शुरुआती मैच चेन्नई में वर्तमान चैंपियन मुंबई इंडियंस और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के बीच खेला जाएगा। अब कुछ समाचार संक्षेप में। भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास कल सुबह दस बजे बैंक की द्विमासिक मौद्रिक नीति की घोषणा करेंगे। जबलपुर में चार सूत्रीय मांगों को लेकर जूनियर डॉक्टर्स ने मेडिकल कॉलेज अस्पताल के बाहर प्रदर्शन किया और पैरेलल ओपीडी चलाकर मरीजों का इलाज किया। रबी उपार्जन 2020-21 के तहत देवास जिले में स्थापित किए गए उपार्जन केन्द्रों पर गेहूं और चने की खरीदी की जा रही है और सीहोर जिले के शाहगंज में प्राथमिक स्वास्थ्य केन्द्र में चल रहे टीकाकरण का आज सांसद रमाकांत भार्गव और कलेक्टर अजय गुप्ता ने निरीक्षण किया। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। अंत में एक अपील, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।